हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सबसे ज़्यादा मोबाइल चलने वाला कौन सा, यानी लंबे समय तक सबसे ज़्यादा साल तक चलने वाला कौन सा मोबाइल है। फ्रेंड्स, जब भी आप कोई डिवाइस ख़रीदते हो तो आप शॉपकीपर से ये नहीं पूछते कि भी यहाँ पे ये जो डिवाइस है कितने साल तक अपडेट देगी, कितने साल तक चलेगा। हर आप सोचते हो कि हमने डिवाइस ले लिया, परमानेंट ले लिया, या पाँच या छः साल चलेगा, दस साल तक हम इसको चला लेंगे। तो फ्रेंड्स ऐसा कुछ नहीं होता है, इनकी एक लिमिट होती है। वैसे मोबाइल चलते रहते, चाहे बीस साल चला लो, लेकिन फिर भी इनकी एक लिमिट होती है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कि सबसे ज़्यादा है, सबसे लॉन्ग टाइम तक चलने वाला कौन सा डिवाइस है और उसके अंदर कितने साल तक अपडेट देखने को मिलते हैं। फ्रेंड्स जब तक आपको अपडेट मिलता है तब तक आपका डिवाइस है वर्क करता है, बिल्कुल मतलब यहाँ पे बिल्कुल कंफर्टेबल तरीके से वर्क करता है। जब आपका डिवाइस में अपडेट आना बंद हो जाता है तो वो डिवाइस है प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करता, उसमें कोई ना कोई ग्लिच आ जाता है या फिर आधे फीचर्स वर्क करते हैं। फिर आप बोलते हो कि भाई इसमें ये गड़बड़ हो गई, फिर आप यूट्यूब पर सर्च करते हो और इसका कोई सोल्यूशन भी नहीं मिलता। तो चलो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि सबसे जो है कम चलने वाला कौन सा है। तो यहाँ पे मैं बात करूँ रेडमी की, तो रेडमी का कोई भी डिवाइस ले लो, दो या तीन साल तक, यहाँ पे उसमें बताया गया कि तीन साल तक मैक्सिमम है अपडेट है देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स रेडमी के अंदर सबसे कम अपडेट देखने को मिलते हैं, हैंग प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलती है। आप बोलोगे अपडेट आने से फ़ायदा क्या होता है, तो आपको साफ साफ मैं बता दूँ, जब तक आपके डिवाइस में हर मंथ या दो या तीन मंथ में अपडेट आता रहता है तो यहाँ पे है आपके डिवाइस अब प्रॉपर वर्क करती है, उसमें ना ही कोई ग्लिच आता, आपका सिक्योरिटी पैच का भी अपडेट आता है। बात करूँ मैं यहाँ पे रियलमी के, तो पीछे मेरे पास एक रियलमी के डिवाइस था जिसका दो साल तक मुझे अपडेट मिला, उसके बाद दो साल तक कोई भी अपडेट नहीं आया। मैंने चार साल तक यूज़ किया और उसमें दो साल तक कोई अपडेट नहीं आया, तो वो प्रॉपर तरीके से वर्क करना बंद कर दिया। वैसे रियलमी के डिवाइस है रेडमी से तो ठीक ही है, ठीक है। अपडेट भी फ्रेंड्स दो तीन प्रकार के होते हैं, जैसे कि फ्रेंड्स एक तो छोटा मोटा अपडेट होता है दो सौ तीन सौ एम बी का आता ही रहता है, यदि दो तीन मंथ से इकट्ठा है तो वो एक जी बी तक हो जाता है। और एक होता है फ्रेंड्स ओ एस फोर्टीन पंटेज, ठीक है, जो कि यहाँ पे तीन साल तक मैंने बताया था अपडेट आता है दो या तीन साल तक। फ्रेंड्स मैंने जब ये वीवो का डिवाइस लिया नीट Vivo T two X five G, तो इसके अंदर ओ एस थर्टीन था, उसके बाद फोर्टीन का अपडेट आया, फिफ्टीन का अपडेट आएगा फ्रेंड्स अगले साल, उसके बाद आएगा सिक्सटीन का, यानी तीन साल तक है ये डिवाइस प्रॉपर तरीके से वर्क करेगा। वैसे इसकी छः जी बी रैम है, उसके बाद भी ठीक से वर्क करते हैं, इसमें ज़्यादा ग्लिच नहीं आते जितने कि यहाँ पे रेडमी के अंदर आते हैं। यही सेम प्रोसेसर फ्रेंड्स रियलमी के अंदर है, दो साल तक आपको एंड्रॉयड अपडेट देखने को मिलेगा और तीन साल तक आपको सिक्योरिटी पैच का अपडेट देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स उसके बाद अब आती है वीवो सॉरी ओप्पो की। ओप्पो में फ्रेंड्स सेम प्रोसेस रहता है, तीन साल तक अपडेट देखने को मिलता है, कंटिन्यू सिक्योरिटी पैच और एंड्रॉयड का। यहाँ पे मैं आईफोन की बात नहीं कर रहा, सिर्फ एंड्रॉयड फ़ोन की ही बात कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद मोटोरोला फ्रेंड्स, मोटोरोला एक न्यू डिवाइस है वैसे तो, तो इसके अंदर फ्रेंड्स यहाँ पे दो साल तक आपको है एंड्रॉयड अपडेट देखने को मिलते हैं, यानी जैसे कि किसी ने ओ एस फोर्टीन का अपडेट तक खरीदा तो उसके बाद फिफ्टीन और सिक्सटीन दो साल तक उसको अपडेट देखने को मिलेंगे, ठीक है। सिक्योरिटी पैच और एंड्रॉयड बेस्ट, ठीक है, दोनों। फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें तो रेडमी और मोटोरोला की, तो डिवाइस में तो बहुत फ़र्क है, लेकिन अपडेट बहुत कम देखने को मिल रही है मोटोरोला के अंदर। क्या पता आने वाले टाइम के अंदर इसको फिक्स कर दिया जाए। तो बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे ज़्यादा चलने वाली डिवाइस के बारे में, तो सबसे ज़्यादा चलने वाला डिवाइस है फ्रेंड्स वो है सैमसंग। सैमसंग कंपनी देती है फ्रेंड्स सात साल तक अपडेट, पाँच साल तक एंड्रॉयड अपडेट देखने को मिलता है और दो साल तक आपको सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिलता है। जो सीरीज जो है यहाँ पे सीरीज़ 24 की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। यहाँ पे जो भी अब नए सैमसंग के डिवाइस आ रहे हैं, मैं पुराने वाले सैमसंग की बात नहीं कर रहा, क्या आप आपके पास पुराने सैमसंग के फ़ोन पड़े और उसके अकॉर्डिंग आप सोच रहे हो कि मुझे अपडेट मिलेगा, तो ऐसा कुछ नहीं होता। जो अभी न्यू डिवाइस खरीदोगे ना उनकी बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो जब भी आप कोई डिवाइस करो आप उसका लुक वगैरह ना देखें, ना उसका कोई रैम वगैरह देखें, रैम जैसी भी हो चल जाएगी। जब तक आपको सॉफ्टवेयर अपडेट मिल रहे हैं आपको कोई हैंग प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, कोई ग्लिच वगैरह देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो जब भी आप है डिवाइस ख़रीदो तो सोच समझ कर ख़रीदें। तो वैसे यहाँ पे सैमसंग के अलावा आप ख़रीदना चाहे तो यहाँ पे रेडमी को छोड़ के कोई भी डिवाइस ख़रीद सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पे हमेशा प्रोवाइड करता हूँ ये जानकारी कि आप कभी भी रेडमी का डिवाइस नहीं ख़रीदें। फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी डिवाइस है किसी के अंदर अपडेट ना भी मिले यहाँ पे, मतलब जैसे कि मैंने बताया कि मेरा सिक्सटीन तीन चल सिक्सटीन तक चलेगा और उसके बाद मैं इसको तीन साल तक यूज़ करूँ तो ये ख़राब नहीं होगा। थोड़ा बहुत हैंग प्रॉब्लम देखने को मिल जाए तो बात अलग है, लेकिन रेडमी एक ऐसा डिवाइस है फ्रेंड, इसके अंदर एक महीने भी अपडेट ना मिलेगा ना तो इसके अंदर इतने ग्लिच आ जाएंगे। जैसे कि एग्जांपल देता हूँ मैं, कॉन्टैक्ट नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर में अपने आप नंबर डिलीट हो जाना, नंबर डिलीट नहीं होंगे, उनके जो कॉन्टैक्ट नेम आपने सेव किए है वो नेम सारे डिलीट हो जाएंगे, नंबर नंबर पड़े रहेंगे। उसके बाद जब भी आपको किसी का कॉल आएगा तो आपको कुछ भी शो नहीं करेगा। उसके बाद फ्रेंड्स सेटिंग्स में जो भी आप फिंगरप्रिंट वगैरह यूज करोगे तो कोई भी फिंगरप्रिंट ठीक से वर्क नहीं करेगा। इसके अलावा बहुत सारे ग्लिच आपको देखने को मिल जाते हैं, नेटवर्क प्रॉब्लम भी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाएगी। और ये फ्रेंड्स यहाँ पे आप सोचते हो कि सिम में ऐसा कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम होगा, तो सिम में ऐसा कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम नहीं होता, वो सॉफ्टवेयर अपडेट सॉफ्टवेयर अपडेट की वजह से होता है। और ये हर डिवाइस की बात नहीं कर रहा मैं, रेडमी की बात कर रहा हूँ, जिसको आप शाओमी भी बोलते हो, तो हम इसका रेडमी नाम है ज़्यादा यूज़ करते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आप जो भी कंपनी का फ़ोन लोगे उसके अंदर दो या तीन साल का अपडेट देखने को मिलता है। तो जैसे कि मैंने अपने जो मेन मेन डिवाइस है बताए हैं, वीवो, ओप्पो, रियलमी, इनके तीन साल तक अपडेट देखने को मिलते हैं और सबसे ज़्यादा सैमसंग के अपडेट देखने को मिलते हैं। तो जब भी आप है डिवाइस ख़रीदने जाओ तो एक बार आप सोच समझ कर खरीदना, और दुकानदार को ज़्यादा जानकारी होती है तो उनसे आप पहले बात कर लेना कि इसमें कितने साल तक का अपडेट है देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स मैं बात करूँ वीवो और ओप्पो डिवाइस की, तो इसके अंदर है एक साल का वारंटी कार्ड भी आता है, यानी आपके सॉफ्टवेयर में कोई दिक्कत होती है तो आप इसको ठीक करवा सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी आपका मनी नहीं लगेगा, आप केयर में जाके इसको ठीक करवा सकते हो। तो फ्रेंड्स आप कमेंट में ज़रूर बता देना कि आपके पास कौन सा डिवाइस है। मेरे पास है Vivo T two X five G, आपके पास कौन सा डिवाइस है कमेंट में ज़रूर बता देना। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आज की ये इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे नई वीडियो के साथ फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।